अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं सैयदा मोमिना बुखारी हाजिर हूँ आपके सामने एक न्यू वीडियो के साथ। जैसा कि प्रीवियस वीडियो में मैंने अपना डिस्कस किया था chapter number 3 grade 8 general science की बुक का, which is variation heredity and cell division. उसके हमने जो थ्री टॉपिक्स है वो कवर कर लिए थे। अब हम उसका टॉपिक 3.4 Watson and Crick model of DNA उसे हम डिस्कस करेंगे। अब uh, अगर आपको नाम से ही पता चल रहा होगा कि जो डीएनए के मॉडल के, डीएनए के स्ट्रक्चर की इसमें बात की गई होगी, जो Watson और क्रिक ने जो भी डीएनए का मॉडल इंट्रोड्यूस करवाया था, मैं वो आपके सामने एक्सप्लेन करूंगी। जो डीएनए होता है इसमें बेसिकली इंफॉर्मेशन स्टोर होती है, क्योंकि डीएनए में जीन्स प्रेजेंट होते हैं और जीन्स में जो होती है वो मेल जीन और फीमेल जीन का पेयर पूरा प्रेजेंट होता है और उनकी इंफॉर्मेशन होती है और वो जाकर लोकेट करता है डीएनए पे। डीएनए पे जीन प्रेजेंट होता है, इसका मतलब जो डीएनए है वो एक सेट ऑफ द इंफॉर्मेशन होगा जिसमें पेरेंट्स की करेक्टरिस्टिक्स की इंफॉर्मेशन स्टोर होती है। अच्छा, अब जो जो डीएनए होता है वो मल्टीपल, वो थाउजेंड्स ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स से मिलके बना होता है। तो अब हम जो आप अगर अपनी बुक पे भी देख लेंगे पेज नंबर ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन पे, तो ये यहाँ पर आपको बताया गया है डीएनए की पूरी एक उसकी डायग्राम के साथ एक्सप्लेन भी किया गया है। तो यहाँ पे मैं आपके सामने पॉइंट्स मेंशन कर देती हूँ। Consist no made up of made up of thousands of nucleotides, thousands of nucleotides से मिलके बना होता है डीएनए। अब वो जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं उनके क्या-क्या नेम होते हैं मैं उनके बारे में मेंशन कर देती हूँ। सबसे पहला होता है adenine, adenine, second is thymine, third is cytosine and the last one is guanine.
अब ये जो होते हैं, ये चार तरह के न्यूक्लियोटाइड जो होते हैं वो डीएनए में प्रेजेंट होते हैं, लेकिन ये थाउजेंड्स ये थाउजेंड्स की अमाउंट में जो होते हैं डीएनए में प्रेजेंट होते हैं, लेकिन होते चार किस्म के हैं, एडिनाइन, थायमाइन, साइटोसाइन और गुआनाइन। जो एडिनाइन होता है वो थायमाइन के साथ पेयर बनाता है और जो साइटोसाइन होता है वो गुआनाइन के साथ पेयर बनाता है। अब जो डीएनए है, अगर आप डायाग्राम में भी देख लेंगे तो डीएनए जो होता है, यहाँ पर एक और पॉइंट मैं ऐड कर देती हूँ, consist of two strands of nucleotides. Nucleo to दो त, दो स्ट्रैंड्स जो होते हैं डीएनए में प्रेजेंट होते हैं और दोनों स्ट्रैंड्स में क्या होते हैं, न्यूक्लियोटाइड्स प्रेजेंट होते हैं। न्यूक्लियोटाइड्स लोकेट करते हैं दोनों स्ट्रैंड पे। जो एडिनाइन, जो फर्स्ट वाला स्ट्रैंड होगा, फर्स्ट वाले स्ट्रैंड में जो एडिनाइन न्यूक्लियोटाइड होगा वो सेकंड वाले स्ट्रैंड के जो थायामाइन न्यूक्लियोटाइड होगा उसके साथ पेयर बनाएगा। जो और जो फर्स्ट वाले स्ट्रैंड का जो साइटोसाइन न्यूक्लियोटाइड होगा वो फर्स्ट वो सेकंड वाले स्ट्रैंड के साथ, सेकंड वाले स्ट्रैंड में जो गुआनाइन जो होगा वो प्रेजेंट होगा उसके साथ पेयर बनाएगा। मैं यहाँ पर आपको बता भी देती हूँ, सपोज ये दो स्ट्रैंड्स हैं, इन स्ट्रैंड्स में डिफरेंट न्यूक्लियोटाइड जो हैं वो प्रेजेंट हैं, डिफरेंट तरह के न्यूक्लियोटाइड्स जो हैं प्रेजेंट हैं। अब स्ट्रैंड वन में, स्ट्रैंड वन में अगर ये एडिनाइन वाला आपका जो है न्यूक्लियोटाइड है एडिनाइन वाला, तो वो इस वाले स्ट्रैंड टू के जो थायमाइन होगा, थायमाइन न्यूक्लियोटाइड होगा उसके साथ पेयर बनाएगा। जबकि जो आपका स्ट्रैंड वन का जो साइटोसाइन होगा, साइटोसाइन होगा वो स्ट्रैंड टू के गुआनाइन के साथ पेयर बनाएगा, गुआनाइन के साथ बॉन्ड बनाएगा। अच्छा, अब जब ये और जो ये बॉन्ड बनाते हैं, ये न्यूक्लियोटाइड्स जो होते हैं स्ट्रैंड वन के और स्ट्रैंड टू पे जो न्यूक्लियो न्यूक्लियोटाइड्स प्रेजेंट होते हैं, वो जब आपस में बॉन्ड बनाते हैं तो वो उनके बॉन्ड, वो किस चीज़ का बॉन्ड बनाते हैं, वो हाइड्रोजन बॉन्ड बनाते हैं।
हाइड्रोजन बॉन्ड बनाते हैं। इनके बीच में न्यूक्लियोटाइड्स के मिड में जो बॉन्ड होता है वो हाइड्रोजन बॉन्ड प्रेजेंट होता है। और किस तरह से ये आ, आपस में बाउंड बनाते हैं ये भी मैंने आपको बता दिया। अब इस तरह से तो यही था Watson और Crick model, यही था कि आ, आपका जो था ये दो स्ट्रैंड्स पे कंसिस्ट करता है। It consist on two strands of nucleotides. It is made up of thousand of nucleotides. कितने दो स्ट्रैंड्स पे मुश्तमिल होता है और जो होता है जो इसमें हज़ारों जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं ये उनसे मिलके बनता है। जो इस इसके अंदर चार किस्म के न्यूक्लियोटाइड्स प्रेजेंट होते हैं, adenine, thymine, cytosine and guanine. और किस तरह से ये पेयर अप करते हैं, किस तरह से बॉन्ड बनाते हैं और ये डिफरेंट जो थाउजेंड्स ऑफ न्यूक्लियोटाइड होते हैं पेयर अप कर किस तरह से एक डीएनए बनाते हैं और इनके बीच में हाइड्रोजन प्रेजेंट होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड प्रेजेंट होता है, ये भी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। अब हम बढ़ते हैं अपने टॉपिक नंबर 3.5 की तरफ, जो कि है transmission of characters. हम पहले यहाँ पे हेडिंग लिख लेते हैं कि किसके बारे में हम बात करेंगे। हम बात कर रहे करेंगे अब transmission of characters. Transmission of characters जी के ये कैसे होती है, ये क्यों होती है, उसके बारे में हम बात करेंगे। जब जो होता है आ, जब माइट आ, जब मियोसिस का प्रोसेस होता है, जो आ, आ, जो ये होती है सेल डिवीजन होती है। अब हम आहिस्ता आहिस्ता जो होते हैं वो हेरिडिटी और वेरिएशन से निकल कर जब हम करेक्टर्स की बात करते हैं तो हम सेल डिवीजन के जो टॉपिक पे होता है वो हम पहुंच जाते हैं। और जो सेल डिवीजन होती है वो दो तरह की होती है, वो माइटोसिस होती है और मियोसिस होती है। अब ये किस तरह से होती है ये मैं आपको जब इसका टॉपिक आएगा तब मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। अभी मैं आपको इसका इंट्रोडक्शन दे देती हूँ। ये दो तरह से होती है। जो माइटोसिस होता है, एक कीवर्ड आप लोग याद रख लें कि जो माइटोसिस होता है उसके एंड में जो होता है, एक तो ये होता है कि जो पेरेंट सेल में जो क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं वही जो ऑफस्प्रिंग में क्रोमोसोम्स होते हैं उन दोनों की अमाउंट सेम होती है। क्रोमोसोम्स जो होते हैं माइटोसिस के प्रोसेस में सेम रहते हैं, जबकि मियोसिस के प्रोसेस में क्या होता है, जो आ, आ, बन जा जो डॉटर सेल बन जाता है या जो ऑफस्प्रिंग बन जाता है उसके क्रोमोसोम्स जो होते हैं वो पेरेंट सेल से हाफ हो जाते हैं। फर्स्ट डिफरेंस ये हो गया। अब आ, आ, बाकी जो होगा मैं इंशाअल्लाह ताला आपको टॉपिक में भी पढ़ाऊंगी, लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं transmission of characters की भी। जो मेल गैमेट है, जब माइटोसिस का प्रोसेस होता है, मियोसिस का सॉरी मियोसिस का प्रोसेस होता है, तो क्रोमोसोम्स जो होते हैं वो हाफ में डिवाइड हो जाते हैं। वो हाफ में डिवाइड होते हैं, जो गैमेट्स होते हैं, जो स्पर्म्स होते हैं, आ, वो हाफ में डिवाइड हो जाते हैं और वो एग और स्पर्म जो होता है वो प्रोड्यूस करता है हेप्लॉइड को। हेप्लॉइड एन जो होता है वो प्रोड्यूस करता है मेल गैमेट। जब मियोसिस का प्रोसेस होता है तो वो क्या प्रोड्यूस करता है, हेप्लॉइड एन को प्रोड्यूस करता है। उसका जो मेल गैमेट का जो स्पर्म होता है वो हेप्लॉइड को प्रोड्यूस करता है। और जब जो फीमेल गैमेट्स होते हैं, फीमेल एग्स होते हैं, वो भी हेप्लॉइड एन को प्रोड्यूस करते हैं, हेप्लॉइड को प्रोड्यूस करते हैं। और जब ये दोनों जो होते हैं कंबाइन हो जाते हैं तो ये जाइगोट की फॉर्मेशन करते हैं। जाइगोट जो होता है इसको ऑफस्प्रिंग भी कह लेते हैं, इसको जो भी आ, आ, सेल बनता है इनके इनके एडिशन में, इन दोनों को के एडिशन में जो भी आपके पास रिजल्ट आएगा वो जाइगोट का रिजल्ट आएगा। जो भी इनके पेरेंट के फादर जो फादर स्पर्म है, जो मेल स्पर्म है, उसकी इंफॉर्मेशन इस हेप्लॉइड में सेव है और जो फीमेल गैमेट है उसकी इंफॉर्मेशन इस हेप्लो इस हेप्लॉइड में सेव है। अब जब ये दोनों मर्ज हो जाएंगे तो ये मर्ज होके एक जाइगोट, एक न्यू सेल की फॉर्मेशन करेंगे, जिसमें जो होगा पेरेंट, जिसमें फादर जो मेल गैमेट होगा और फीमेल गैमेट होगा, उन दोनों की इंफॉर्मेशन स्टोर होगी। यहाँ तक हमने अपने टॉपिक 3.4 और 3.5 को कवर अप कर लिया है। अब इंशाअल्लाह ताला जो नेक्स्ट टॉपिक था जिसका आ, मेरे स्टूडेंट्स, काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको वेट था कि माइटोसिस और मियोसिस का जो प्रोसेस है, अक्सर स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज भी हो जाते हैं। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट जो वीडियो मैं बनाऊंगी वो इसी पर ही बनाऊंगी और जो भी आपके माइंड में कंफ्यूजन है वो मैं कोशिश करूंगी कि क्लियर हो सके। तब तक के लिए आप मेरी आ, आ, ये वीडियो देखें, कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं आंसर आपको ज़रूर करूंगी। तब तक के लिए स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह हाफिज़।